हेलो दोस्तों, आप सभी का आपके अपने YouTube चैनल UV Competitions में स्वागत है। मेरे प्यारे साथियों, राजस्थान कर्मचारी चयन बोर्ड ने सामुदायिक स्वास्थ्य अधिकारी संविदा भर्ती 2022 यानी कि CHO भर्ती 2022 का फाइनल रिजल्ट जो सेलेक्टेड कैंडिडेट है उनकी लिस्ट जारी कर दी है। सेलेक्टेड कैंडिडेट की लिस्ट पात्रता जांच एवं दस्तावेज सत्यापन हेतु लिस्ट जारी कर दी है राजस्थान कर्मचारी चयन बोर्ड ने। साथियों मेरे सामुदायिक स्वास्थ्य अधिकारी संविदा भर्ती 2022 जो कि कुल 5261 पदों की भर्ती है। मेरे प्यारे साथियों, संशोधित विज्ञप्ति के अनुसार राजस्थान कर्मचारी चयन बोर्ड ने संशोधित विज्ञप्ति जो जारी की है उसके अनुसार सामुदायिक स्वास्थ्य अधिकारी संविदा भर्ती 2022 कुल 5261 पदों की है। इसमें गैर अनुसूचित क्षेत्र के 4491 पद और अनुसूचित क्षेत्र के 770 पद है। मेरे प्यारे साथियों, उक्त भर्ती परीक्षा का आयोजन 3 मार्च 2024 को हुआ था। अब राजस्थान कर्मचारी चयन बोर्ड ने लिस्ट निकाली है सेलेक्टेड कैंडिडेट्स की डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन के लिए, और इन कैंडिडेट्स का जो चयन है वह पूर्णतया अस्थायी है। लगभग दो गुना कैंडिडेट्स इस लिस्ट में शामिल किए गए, तो 5261 पदों के एवज में दो गुना लगभग 10,000 कैंडिडेट्स को इस लिस्ट में शामिल किया गया है। साथ ही मेरे राजस्थान कर्मचारी चयन बोर्ड द्वारा यह सूची डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन के लिए जारी की गई है। डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन का शेड्यूल राजस्थान कर्मचारी चयन बोर्ड द्वारा दिया जाएगा। इस सूची के साथ साथ राजस्थान कर्मचारी चयन बोर्ड ने Cutoff Marks भी जारी किए हैं जो कि श्रेणीवार हैं। मेरे प्यारे साथियों, लिस्ट में रोल नंबर दिए गए हैं, आप अपना रोल नंबर चेक कर सकते हैं कि आप राजस्थान कर्मचारी चयन बोर्ड की इस भर्ती में सेलेक्ट हुए या नहीं हुए। अगर सेलेक्ट हुए हैं तो कमेंट करें, अपना कमेंट में बॉक्स में लिखें कि I am selected या मैं इस भर्ती में सेलेक्ट हुआ हूं। मेरे प्यारे साथियों, राजस्थान कर्मचारी चयन बोर्ड डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन कराएगा और डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन करने के बाद जो चयनित कैंडिडेट है, सेलेक्टेड कैंडिडेट्स का नाम राष्ट्रीय स्वास्थ्य मिशन चिकित्सा एवं स्वास्थ्य विभाग राजस्थान को नियम अनुसार भेज देगा। गैर अनुसूचित क्षेत्र के 4491 पदों के एवज में उनके रोल नंबर जारी किए गए हैं। रोल नंबर आप देख सकते हैं और चेक कर सकते हैं कि आपका रोल नंबर इस लिस्ट में है या नहीं है। 22 पन्नों की ये लिस्ट है, टोटल 22 पेज की लिस्ट है। साथ ही साथ गैर अनुसूचित क्षेत्र और अनुसूचित क्षेत्र के लिए अलग-अलग राजस्थान कर्मचारी चयन बोर्ड ने कट ऑफ जारी की है। आइए जानते हैं कि गैर अनुसूचित क्षेत्र के 4491 पदों के लिए क्या कट ऑफ रही है। तो जनरल कैटेगरी की बात करें तो जनरल की जो कट ऑफ है दो सौ पाँच पॉइंट दस बीस नंबर।
जनरल फीमेल की कट ऑफ रही है दो सौ पाँच पॉइंट दस बीस नंबर। जनरल विडो की कट ऑफ है तीन पॉइंट जीरो एक दो नंबर। जनरल डाइवर्स की कट ऑफ है तिहत्तर पॉइंट छियालीस चौरानवे। जनरल एक्स की कट ऑफ है तिरानवे पॉइंट छप्पन छियालीस। कैटेगरी जनरल ईडब्ल्यूएस कैटेगरी की बात करें तो ईडब्ल्यूएस कैटेगरी की जो कट ऑफ है वह एक सौ इकहत्तर पॉइंट बयालीस छियासी नंबर। ईडब्ल्यूएस फीमेल की कट ऑफ रही है एक सौ छत्तीस पॉइंट तिहत्तर सैंतालीस नंबर। ईडब्ल्यूएस डाइवर्स की कट ऑफ है पचपन पॉइंट दस बीस नंबर। एससी कैटेगरी की बात करें तो एससी कैटेगरी में जनरल की कट ऑफ रही है एक सौ बहत्तर पॉइंट चौवालीस नब्बे नंबर। एससी फीमेल की कट ऑफ है एक सौ चौंसठ पॉइंट निन्यानवे बत्तीस नंबर। एससी डाइवर्स की कट ऑफ है एक पॉइंट जीरो दो सौ चार। एसटी कैटेगरी अनुसूचित जनजाति की बात करें तो अनुसूचित जनजाति में जनरल की कट ऑफ है एक सौ उनतालीस point seven nine five nine. ST female की कट ऑफ भी जनरल की कट ऑफ के बराबर रही है। एसटी डाइवर्स की कट ऑफ है चार पॉइंट जीरो आठ सौ सोलह नंबर। ओबीसी कैटेगरी में ओबीसी फीमेल और ओबीसी जनरल की कट ऑफ है एक सौ पिचासी पॉइंट इकहत्तर तैंतालीस। ओबीसी डाइवर्स की कट ऑफ है सात पॉइंट चौदह उनतीस। एमबीसी कैटेगरी की बात करें तो एमबीसी कैटेगरी में जनरल की कट ऑफ है एक सौ बावन पॉइंट चौहत्तर तिरासी। एमबीसी फीमेल की कट ऑफ है एक सौ छब्बीस पॉइंट तिरपन जीरो छः। एमबीसी डाइवर्स की कट ऑफ है इकतालीस पॉइंट तिरासी सड़सठ। सहरिया जनजाति की बात करें तो सहरिया जनजाति की जो कट ऑफ है वो जनरल फीमेल और फीमेल की कट ऑफ आठ पॉइंट सोलह तैंतीस नंबर। हॉरिजॉन्टल रिजर्वेशन में बात करें तो एलवी की कट ऑफ सत्रह पॉइंट चौंतीस उनहत्तर, O L C P L C D W A V की कट ऑफ अट्ठावन पॉइंट सोलह तैंतीस, M I S L D M D की कट ऑफ सात पॉइंट चौदह उनतीस, एस पी की कट ऑफ तैंतीस पॉइंट सड़सठ पैंतीस। मेरे प्यारे साथियों, संशोधित विज्ञप्ति राजस्थान कर्मचारी चयन बोर्ड द्वारा हाल ही में जारी की गई, जिसमें बढ़े हुए पदों के अनुसार पाँच हज़ार दो सौ इकसठ पदों का वर्गीकरण किया गया। किस प्रकार से पाँच हज़ार दो सौ इकसठ पद बांटे गए हैं उसका वीडियो आप हमारे YouTube channel UV competitions पे देख सकते हैं, आई बटन पर क्लिक करके। मेरे प्यारे साथियों, अब बात करते हैं अनुसूचित क्षेत्र की, तो अनुसूचित क्षेत्र के रोल नंबर भी राजस्थान कर्मचारी चयन बोर्ड ने जारी कर दिए हैं। साथ ही साथ अनुसूचित क्षेत्र की कट ऑफ की बात करें तो जनरल की कट ऑफ है एक सौ बासठ पॉइंट चौबीस उनचास नंबर, जनरल फीमेल की कट ऑफ है एक सौ बासठ पॉइंट चौबीस उनचास, जनरल विडो की कट ऑफ है सत्रह पॉइंट जीरो तीन चार जीरो, जनरल डाइवर्स की कट ऑफ है चार पॉइंट जीरो आठ सौ सोलह।
एससी कैटेगरी की बात करें तो एससी कैटेगरी में अनुसूचित क्षेत्र की जनरल और एससी फीमेल की कट ऑफ है एक सौ अड़तीस पॉइंट सतहत्तर पचपन नंबर। इसके अलावा एसटी कैटेगरी में एसटी जनरल और एसटी फीमेल की कट ऑफ है एक सौ अट्ठारह पॉइंट छत्तीस सतहत्तर नंबर। हॉरिजॉन्टल रिजर्वेशन में एलबी की कट ऑफ है चौंसठ पॉइंट अट्ठाईस सत्तावन, O L C P L C D W A V की कट ऑफ है छप्पन पॉइंट निन्यानवे बत्तीस, M I S L D M D की कट ऑफ है बयासी पॉइंट पैंसठ इकतीस, एस पी की कट ऑफ है ग्यारह पॉइंट बाईस पैंतालीस। मेरे प्यारे साथियों, इस सेट में प्रश्न भी डिलीट किए गए। प्रत्येक सेट में दो प्रश्न डिलीट किए गए, उनका सीरीज चिन्ह के अनुसार डिलीट प्रश्नों की संख्या भी दी गई है। साथियों मेरे, राजस्थान कर्मचारी चयन बोर्ड एक फॉर्मूले के अनुसार यानी कि सभी अभ्यर्थियों के प्राप्तांकों का आकलन बोर्ड द्वारा अनुमोदित निम्न सूत्र से किया जाता है। बोर्ड का सूत्र है कि total marks of a candidate, कुल नंबर एक अभ्यर्थी के बराबर है समेशन यानी कि योग of R Q multiply K F minus W Q multiply K F by four multiply maximum marks अधिकतम नंबर गुणा में not attempted question of a particular section या सब्जेक्ट। एक पर्टिकुलर सेक्शन या सब्जेक्ट में अटेम्प्ट ना किए गए प्रश्न बटे टोटल नंबर ऑफ क्वेश्चंस गुणा में तीन। सम का मेसन का जो साइन है उसका मतलब होता, होता है sum of marks in all section या सब्जेक्ट्स। सभी सेक्शन या सब्जेक्ट्स में मार्क्स यानी कि नंबरों का योग। R Q right question of a particular section या सब्जेक्ट, सही उत्तर एक पर्टिकुलर सेक्शन या सब्जेक्ट में। डब्ल्यू क्यू होता है wrong question of a particular section या सब्जेक्ट, गलत प्रश्न एक पर्टिकुलर सेक्शन या सब्जेक्ट में। के एफ होता है की फैक्टर, जिसका मतलब है मैक्सिमम मार्क्स बटे टोटल नंबर ऑफ क्वेश्चंस गुणा में total number of question of a particular section या सब्जेक्ट बटे number of valid questions of a particular section या सब्जेक्ट। इस फॉर्मूले के द्वारा राजस्थान कर्मचारी चयन बोर्ड सभी कैंडिडेट्स के मार्क्स डिसाइड करता है, जारी करता है। साथियों मेरे 10% से अधिक प्रश्नों के में किसी भी विकल्प या गोले के को अभ्यर्थी द्वारा गहरा नहीं करने के कारण 1944 कैंडिडेट्स को अयोग्य घोषित किया गया। इसलिए ध्यान दें, राजस्थान के किसी भी एग्जाम में 5 गोले मिलेंगे, उन 5 गोलों को आपको काला करना है किसी एक को।
गैर अनुसूचित क्षेत्र की वरीयता के आधार पर सूची बनाते समय अनुसूचित क्षेत्र के अभ्यर्थियों को भी वरीयता सूची में शामिल किया गया है, जिससे इन अभ्यर्थियों के रोल नंबर दोनों जगह हो सकते हैं। किसी भी प्रकार की नवीन और अद्यतन जानकारी के लिए बोर्ड की वेबसाइट www.rsmssb.rajasthan.gov.in या www.rssb.rajasthan.gov.in का अवलोकन करें। किसी भी प्रकार की अन्य जानकारी के लिए जुड़े रहे और बने रहे आपके अपने YouTube चैनल UV competitions के साथ। आपको सभी जानकारियां यहां से मिलती रहेंगी। वीडियो देखने के लिए आप सभी का धन्यवाद। Thank you so much. मिलते हैं एक नए वीडियो के साथ। आप।